वालो फंदिल वल्कम शुमान एपिसोड ऑफ बॉलिवूद इस वीक फ्रेंज आज के एपिसोड में हम रिव्यू करने वाले हैं बिग बॉस सीजन बारा का एपिसोड नमबर 67 चली शुरू करते हैं केड़ो हाल है कसका एंड वालकम फिस प्रेंट बिग बॉस सीजन बारा पावर बाय ओपो एफ नाइन प्रो इस मेरा भाई आई प्ल पंजाब वर्सिस मुंबई इंडियंस वांकेडे स्टेडियम याने के मुंबई का वह स्टेडियम जहां पर हिंदुस्तान के क्रिकेट के एक ऐसी मैच यूनों हुई थी जहां पर हिंदुस्तान ने अपना दूसरा वर्लकप 2011 में जीता था वह स्टेडियम पर जब मुंबई इंडियंस और किंग्स लेवन पंजाब की मैच होती है और हर्बजन सिंग जो के पंजाबी है वह पंजाब छोड़कर मुंबई इंडि पर फेकता है उनके बीच में एक वारतलाप होती है और जब उस समय के स्विंग अफ सुल्तान क्या सकता हूं इंडियन बॉलिंग अटक के सीम अटक के इरफान पठान हर्बजन सिंग को जो के एक बैट्समन नहीं है उनको आउट कर देते हैं और शीशान अपने उत्सा और लास को कंट्रोल ना करते हुए जिस तरह से इनों मुंबाई इंडियन से कैटन हर्बजन सिंग को एक बहुत ही अच्छा सेंड ओफ देते हैं कि तू आउट हो चुका है और जब मैच खतम हो जाती है उनके होम ग्राउंड पर याने के मुंबाई इंडियन के होम सब्सक्राइब वहां पर जब हर्बजन सिंग अपने सामने वाले टीम के उस सदस्य को जो उनको जिंदगी बार भजजी पाप भजजी पाप बुलाते हैं उनके मूँ पर एक लाफा जड़ देते हैं यह कानी आप लोगों ने बहुत बार सुनी होगी इस फेमस स्लाब गे की राहों में खो गया उसको कोई टीम अपने टीम से खिलाना नहीं चाहती थी उसके बाद उस पर मैक फिक्सिंग के आरोप लगे और गाइस शीशान का वर्जन अनफॉर्चुनेटली दबा होगा रह गया आज इस कारिया के वज़ा से बिग बॉस में कैटन सी कारिया था जहां पर दो कैटन्स जाने के जो दावेदार है सूर्भी और दीपक उनके वज़ा से आप लोगों को कोई ब्रेकिंग न्यूस बनानी है जो के हर वीक यूनों जो नहीं आइंकर आई है आज तक की वो यूनों ये टेलीकास्ट को यूनों टेलीकास्ट करेगी उसके कारण जो अपना आज असली रंग निखाया सूर्भी के लिए उसने अपने जिंदगी का सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक उठाया यह आज एपिसोड में डिसकस करना बनता है वहां पर हरवजन सिंग ने शीषान को लाफा नहीं बलके पंच मार दिया अब इसमें कितनी सच्चा है कितनी जूट है यह जब हरवजन सिंग आएंगे तब बताएंगे लेकिन हरवजन सिंग अभी फिलाल वडाला में टेलर है प्यूच देडिया उसके कपड़े पहिंने में बीजी ए उसको प्रमोट करने में बीजी है अपने गीता बसरा के साथ तो मैंको नहीं लगता तो बेटा हरवजान सिंग तुम प्यूज डेढ़िया के कपड़े पहनते हो ना वही कपड़े पहन के आके इस बात को यूनों जस्टिफाई करना क्यों आज भी इतने साल बीतने के बाद श्रीशांग जिस तरह से हरवजान सिंग को भज्जी पा बुलाता है वेल फैस सब्सक्राइब करना कि अपने अपने आखों के सामने है हरवजान जितना बत्तम ही हो सकता है और फिल्ड और और फिल्ड यह बहुत दोगों को पता है इसका अटिट्टिव उसको ले डूबा है शीशांग यहां पर दूद का धुला हुआ हुआ है गाइस शीशांग कभी था मुझा आज भी याद है रेस्ट ऑफ इंडिया वर्सिज इंडिया टीम की मैच हो रही थी और शीशांग ने सचिन दिल्लूकर को आउट किया था दोनों दूद के धुले यहीं पर रफा रफा कर दो शुरू हुआ कि इस तरह से छोटा बच्चा जानके मुझको ना बहला ना रे दिपक जो है उसको इव टीजिंग के महले में सूमी जो है वह क्यूस करती है तो कहती है तुम्हें घूरता है तुम्हें गंदी निगाहों से देखता है तुम उसक तुम्हें गूरेगा में सूमी को को गेम में है न यह जो पड़का देती है और यहीं आज कल रड़कियां जो करती है गलत करती है यहां पर दीपक सब से सपोर्ट मांगता है तुम्हें सूर्भी तोनों क्याप्टन सी के पते हैं दावेदार है और दीपक कहता है मेंगा जी को मुझे सपोर्ट करोhh jó को यहां पर शुष्टी और सूर्भी रान यह तुम्हारे घर पर अंटी नहीं है कि हुआ पों में अंटी को बोरिंग आंटी कहते हो तुम्हारा जो बाप डखेल है कै न इस earns तक्ला और को अंकल और बोरिंग अंटी हमको पका रहे हैं वाव शुष्टी आसे तुम्हारे नाम में क्या रखाऊ पता है फवड़े फवड़े दात बाहर क्लिप लागा जाके डेंटिस के बाद जाके दातडी कैसा लगे जाते हो सुनके मज़ा आएगा ना आना चाहिए कहानी वहां स पर आज तक की जो एंकर है वो हमें बता है वे आज तक की एंकर श्वेता सिंह आज भी उतनी ही जवान लगती है जितने हो पहें लगते दी यह सोचना के लाइन मार रहा हूं काहनी आगे बढ़ती है यहां पर पहली कहानी वापर सामने आती है यह रोहित बीक बॉस का घर सब्सक्राइब भागने कोशिश कर रहा है यह पहला जो फेक बनाया अपने लोगोंने क्या बोलती है मेगा बोलती है मैं वाइल कंटेस्टेंट नहीं हूं लेकिन उस कार्या में वापर से दीपक को एक पॉइंट दिया जाता है कानी आगे बढ़ती है और यहां पर जो इस घर में बहुत ही इन्हों निंदनिया है दीपक ठाकूर किस हद तक गिरकर एक महीला को इनिस्टिगेट कर सकता है या आप लोगों इस शो में देख लिया चाल चलन चाल चलन क्या होता है अगर मैं कर रोड़ पे जाके बोलूं किसी लड़की को तरह चाल चलन सही नहीं है चाल चलन में बहुत ही खराब और निंदनिया शब्द है जहां पर कि मैं तुम्हारे चाल चलन के बारे में जानता हूं मैं अगर में घड़े होता दीपक को सिर्फ ठूकता नहीं चपल इसका मुह तोड़े था लेकिन उसे चपल मारी गलत किया में घड़े चपल नहीं ठूकना नहीं चाहिए लेकिन मैंटर आगे चला गया था यहां पर उसको रोकना थोड़ा मुश्किल था लेकिन यहां पर बीपक को सुर्भी को वान वान पॉइंट मिलते है रोहित जो है यह जेल में घुज जाता है जस्किन कहती है तो रोहित तुम एक रूल ब्लेकर हो अगली बार तुम नहीं हरकत करते वह दिखी तो मैं तुमको लाफा मार दूंगी और सुमी खान यहां पर जगड़ा हो सुमी खान बोलती है अगर मैं फुटेश खा रही हूं तूकि यहां पर ताय मारने के लिए आई है कहानी आगर वड़ती है सुमी खान कहती है तू उठाई गिरी है थाली की बैंगन है उठाई गिरी थाली की बैंगन अपनी इनों फीमेल जाती को ऐसे शब्ड यूप्योग करना नौट कूल लोनों को दो दो पॉइंट बिल जाते हैं लेकिन वहां पर जिस तरह से शीषांत ने अपनी कहानी बताई ये कहानी ने सुर्भी राना को क्या टास्क में जिता दिया और उनको त्री पॉइंट दीपक के पास बीच में बहुत बार आया शीषांत को पूछने के लिए आप क्या इंट्रव्यू दे रहे हो लेकिन शीषांत ने एक बार भी उसके जबाब नहीं दिया नहीं सुर्भी अब इस गर की नहीं कपता नहीं क्या होता है ये तो वक्ती बताएगा आज का थोड़ा है भी था सुनने के लिए शीषांत इस दा बाइड बॉय ऑफ इनर क्रिकेट टीम बहुत ही मिस अंडर्स्टून गर्ति था मुझे आज भी आते पांच बज़े सुबर क्रिकेट की मैचेस देखा था ऐस्टेलिया में और शीषां माइकल स्लेटर इन लोगों को आडम गिल्क्रिस्ट मैथ्यू हेडन को नाक में चबे चब चने चबवा देता था टेस्ट बॉलिंग करके ऐसे इंसान के लिए रिस्पेक बनती है याइस पसंद आए प्रिशान को लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए कल एक नए एपिसोट एक नहीं शुरुआ दिस मियान अनसारी साइनिग ओफ यह गराशी में वेरी सून तिल दिल देन अजल्वेस से बूल मान गुटनाइट